दोस्तो आज हम एक कमरे की वाइरेंग किस तरह करते हैं और एक कमरे में हम क्या-क्या लोड जो है चलाती हैं उसकी वाइरेंग करना सिखेंगे दोस्तो हमारे पास घर के अंदर एक लाइन फेस यनी और एक नियूटरल जो है तार आ रही होती है दोस्तो लाइन और नीट्रल जो है हमने जो मेन ब्रेकर के बाद हमने एक सब मेन ब्रेकर लगाया चोटा उससे हमने जो है आगे सब कमरों को या एक ही कमरे को देनी है सप्लाई तो लाइन हम उसके थ्रू लेके आएंगे यानि कि फेस को ब्रेकर के थ्रू लेके आएंगे और Neutral दोस्तो, डारेक्ट हम घर के Sub Load को Common लगा देंगे और जो दोस्तो Face Line जो है उसको हम तमाम घर के Allard को जो हम Switchção के जरी Control कर रहे हैं हम Face को Switch के साथ तमाम Switch के साथ लगाएंगे और जो SwitchTION के ओटफुट है उस से हम घर के जो Allard है उनको हम चलाएंगे जैसे गार में दोस्तों लेंप लगा होता है और पंखा लगा होता है या अग्जास्ट फैन होता है इसके अलबा हमारे पास टू पिंट साकट या थ्री पिंट साकट होती है दोस्तों तो उसकी जो है हम वायरिंग फेस लाइन की स्विचों के त्रू करत करते हैं इसन esos requested हैं तमाम अलाद को करते हैं चले दोस्तों डाय ग्राम से समयते हैं यह लाइन यह है इल लाइन-लेज्वेश और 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 नियूट्रल है दोस्तों यह देखें एन जिसों ब्लैक कलर की line यह देखि हमने two pin socket के इधर direct लगा दी इसी तरह two pin socket के इधर भी आ गई और यह लैप पे आ गई और इसी तरह यह पंक्खे पे चली गई और आगे भी यह neutral दोस्तों इधर देखें डारेक्ट चली गई और एक neutral हमने यह three pin socket पे दी होई है दोस्तों ठीक है यह दोस्तों यह 3-pin circuit में जो आज कल मार्किट में वेलेबल हैं उसके साथ ही इधर switch लगा होता है इसलिए इधर इसको line भी डिर्क दे दी और यह जो है earthing wire है वो भी हमने 3-pin circuit के तीसरे point में दे दी और एक हमने देखें दोस्तों एक दो तीन यह तीन बटन दोस्तों लिए हुए हैं और इन में जो है हमने socket को देखे direct supply दी हुई है अगर हम जो है साक्टों में के साथ switch लगाना चाहते हैं तो इंतहाई easy है यह जो लैप की जारी वायर यह पंक है की यह वाली वायर लाइन हम साक्ट का sorry इस बटन के थुरू भी दे सकते हैं लेकिन इदर हमने यह लाइन direct दी हुई है इसी तरह यह देखें दोस्तों इसको और इसको यह तीन बटनों को हमने लाइन दी हुई है और ये इसकी पंखे की जो है जो है ये इदर स्विच की आउटपुट हमने ये डिमर स्विच है इसको लगए डिमर की आउटपुट ये पंखे पे जा रही है डिमर स्विच पंखे की स्पीड को कम और ज्यादा करने के लिए इस्तमाल होता है और ये दोस्तों ये इदर ये बट हम इस तरह जो है स्विच्चों के जिरिए चला सकते हैं दोस्तों हमेशा वायरिंग को मदे नज़र रखते हुए एक बात जहन शीर रखें कि आपको जो है में ब्रेकर बंद करके घर की वायरिंग करनी चाहिए या कोई भी फाल्ट हो तो उसको जो है ट्रेस करना चाहिए दो दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी लहाज़ा इसको शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें शुक्रिया हुआ